के लिए इस टुडेंट मैं कपिल गुमार इस्टक्टर और वीस पोली टेकनिक विश्पूरी मैं आज आपको वेलडिंग सौब के बारे में बताऊंगा जो कि मैं पहले बता चुका हूं बेलडिंग क्या होती है वेल्डिंग कितने प्रकार की होती है वेल्डिंग का मैथ और वेल्डिंग का बरगी करण भी बता चुका हूँ और वेल्डिंग टूल्स भी बता चुका हूँ तोल्स मैं बता चुगा हो डूल समय आपको बात में दिखा दूंगा कि कौन से कहां कहां प्रियोक किये जाते हैं लब गिंट जाते हूं एंग नीम थैट डिंट का अधा बर् quantum दो प्रकार से या जाता है ओ्टोजीनियस हेट्टोजीनियस तो आज हम इसी के बारे में जान जान जानकारी लेंगे कि ओट्टोजीनियस क्या है Ano कि सबसे पहले इस पढ़ेंगे प्राचीन समय में धातूं को जोडने के लिए केबल ब्लेक इसमिति प्लेक इसमिति क्या होती है लोहारी साला जैसे आपने देखा होगा कहीं पे लोहार लोहार पीट-पीट के लोए का कार बदल देते हैं उसी को लोहार गिरी कहा जाता है तो सबसे पहले लोहार गिरी बले किस्मिती बले किस्मिती का प्रयोग किया जाता था उसका प्रयोग जैसे रिंग बनाने में जंजीर बनाने में पाइप बनाने में आधिसाई ब्यस्तों में लोहार द्वारा ही बनाई जाते थी लेकिन आज कल बेल्डिंग का परियोग सबसे अधिक किया जाता है इसमें अनेक विदिया है इन विदियों का बरण अथार्थ इन से संबंदित प्रस्न इस अध्या में दिये जाएंगे आगे जोड़ने वाली दातों के अधर पर बेल्डिंग कितने प्रकार की होती है जैसे मैंने आपको बताया था बेल्डिंग दो प्रकार की होती है ओटोजीनियस और हेट्रोजीनियस तो जोड़ने वाली दातों के अधर पर बेल्डिंग दो प्रकार की होती है ओटोजीनियस होता है इस प्रकार की बेल्डिंग में दो ही प्रकार की दातु नों को कि उसी दातु को उसी दातु की फिलर रोड या बेल्डिंग रोड की साइथा से जोड़ा जाता है जैसे अब हमारा जोब है माइल्ड इश्टील का नहीं एलेक्टाड भी माइल्ड इस तील की लेना पढ़ेगी जैसा हमारा जवाग उसी प्रकार, नोज़ा हगे हमारा हेट्रोजीनियसed अब इस प्रकार की वेल्डिंग मेंगे दो अलग अलग प्रकार की धातूं को हम जोड़ा जाता है जैसे में हमरा माइलड इश्टील का जोड माइल डिस्टील का रोड हैvette हम इस और कोई दातू जैसे पीतल तामबा मैड डिस्टील यह सब जोड सकते हैं कि इसमें जुडने वाली दातु का गल्लांग गल्लांग मेल्टिंग पॉइंट इसमें जुडने वाली दातू के गल्लांग से कम होता है जैसे पीतल तामबा मेल्ड स्टील काश्ट आइरन आधे कि इसी विदीम से जोड़े जाते हैं कि आगे हमारा कि दबाब के आधार पर कि बेल्डिंग कि तुम कर दो थी दबाब के आधार पर मैंने बता है था प्रेसर नॉन प्रेसर कि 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 भूबाब के दो कि कि पूबाब से जोरॉ週 मुदश ही जाते हैं, दो कि वूबाब से जाज इसी भी आड़़ कkop तूब कुम मुश शाइवरू झाल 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 हमारी गैस वेल्डिंग जिसमें झाल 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 होता है और हम वेल्डिंग करते हैं उसमें भी में फिलर रोड की आवसकता होती है जब को बनाने के लिए यह मैं आपको बताई चुका हूँ आर्क बेल्डिंग का टेंपरिचर कितना होता है शक्ती सो डिगरी सेल्सियस से लेकर चार्जाट डिगरी सेल्सियस तक आगे हमारा प्रियोक किया जाने प्रियोक किया जाता है यह तुम बता चुका जब पिगलुई दातू आपस में पूर्टर मिल जाती है तो ठंडा होने पर जोइंट पक्का हो जाता है यह बेल्डिंग करने से पहले मुख्या मेटल के किनारों, एज़ प्रिप्रेशन किनारों की तयारी अच्छी तरीके से कर लेनी चाहिए ऐज़ी प्रिप्रिप्रेशन के नारोगी तजैरी अच्छे से कर लिंगी जब बनवाएं तो मैं पूरा उनमे के करना और form नहीं करना यह सब चीजह मैं बनारोगी तयारी क्या होती यह ते इस अपके कर दो Hat प्रड़ी करेंगे इस प्रकार से मुख्य मेटल का फिलर मेटल में फ्यूजन हो जाता है फ्यूजन फ्यूजन वेल्डिंग में निम्न लिखते से वेल्डिंग की जाती है जैसे गैस वेल्डिंग कि कि ग Eigennin our welding that the metal welding और contract school कि दूसरा होता है हमारा नहीं करने ग्यश में गैस ग्यास के नाम से समाज़े होंगा प्यैस वेलडिंग के छाख इंदॉडिंग के लिए में जही होती है दो गैसे ऊक्सीजन और एकjust इन डोनों का मिश्रयन करके तब जोब तयार किया जाता है और जैसे के मबात करें तो ही गेस वेल्डिंग के बारे हैं गें वेल्डिंग 2 गेसों की मिश्रयों से की जाती है कि दो गेसों का मिस्टरण ऑक्सीजन एंड एस इटलिए ओक्सीजन हमारी कि आग कि सब प्रेसर बढ़ाने के लिए प्रेव कि जाती है एसलिए हमारी द्वलंजीन गैस होती है कि इसी प्रकार से हम गैस वेल्डिंग करते हैं और एलेक्टिक आर्ट वेल्डिंग कि अलेक्टिक आर्ट वेल्डिंग नॉर्मल ही सबने देखी होगी कि जहां दुकानों पर की जाती है किसी की वाइक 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 तूट जाता है उसके लिए आर्ट वेल्डिंग करते हैं देखा होगा वही आर्ट वेल्डिंग हमारी होती है ठर्मिट वेल्डिंग में बता प्ला्स्टिक इन प्रेशर बैल्डिग को Oh कि इस बिदी में जोड़े जाने वाले पाठों को कि इस बिदी में जोड़े जाने वाले पाठों के शिरों को फगलने की अवस्था तक लाए आता है इस बिदी में जोड़े जाने बाले पार्टों को पिखलने की अवस्था तक लाया जाता है इसके पस्चाथ इन्हें दवाव देकर जोड़ दिया जाता है इस बिदी में फिलर मेटल की आवसकता नहीं होती है इस बिदी में फिलर मेटल की आपसकता नहीं होती है क्योंकि प्रेसर वेल्डिंग में फिलर मेटल की आपसकता नहीं होती है इस बिदी में दातू के सिरों को प्लास्टिक अबस्ता तक गर्म किया जाता है इस विदी में धातून के सिरों को प्लास्टिक बस्ता सब गर्म किया जाता है तब ही दोनों पार्टों को आपस में जूर दिया जाता है इस विदी को प्लास्टिक या प्रेसर बेल्डिंग कहते हैं अबोय ऑड़ वेलडिंग की नियमन बिदीया नंबर एक फोर्ज विदी बताए था मैंने उस चार्टमेन व्हारी साला श्ञ राते है में और रस्टेंच वेलडिंग मैं रस्टेंच वेलडिंग देहल दियु परिन फ्लेश वेलडिंग कि यह सब चीजें ओर कि चाड में तो बता ही चुगा था और ये फीक लेगी इसके बार कि आऄसे हमारा टाप रहेगा कर गया वल्डिंग टूर्ज से मैं आपको बता ही चुका हो वैलडिंग टांसफार्मर एलेक्टर होल्डर कि वेल्डिंग टांस्पार्मर कित्ति परकार के होते हैं वेल्डिंग टांस्पार्मर दो परकार के होते हैं एक स्टेप आप स्टेप डाउन और वेल्डिंग में जो यूज़ करते हैं स्टेप डाउन टानसपारव मर दो प्रकार कि होते हैं एक होता है हमारा Ah यूरते हैं अलेक्टोर डॉल्डर सब्सक्राई हिरे यह गुमे ने आपको फिगर बताये था ये किस तरीपी का फिगर ये होती है मारी बेल्डिंग रोड बेल्डिंग रोड ये लेक्टरोड होल्डर ये होता है मारा जॉब या बर्क पीस के सकते हैं से ये अर्थी केबल अर्थी केबल ये होता हमारा टांश फार्मर ये होती है वेल्डिंग केबल और ये होता है कि अर्थ क्लेय अर्थ क्ले अर्थ क्लेयं कि अभी दोबार बनाता हूं गया अची के कमट बेट करेंगे के करेंध करेंगे के होग का अन्य वेल्दिंग केबल के में, व्ल veto करेंगे के पाहिके व्लिट रवेजयार झाल जैसे कहाब देख रहाएं ये फिगर मैं आपको बतावी चुबाँँ पेले यह होता आमरा धीडिन्ट टान्सफार्मर एस यह डीडिसी यह ऊतिर वैंदिंग केवल यह होती मेल्टिंग केवल यह अमर यह मिल्टडिसमेंть यह अलेक्ट और को hold किया जाता है यह अधीज एर फिर लास्ट वीडियो बताये था यह होता है हमारा आर्क वैल्डिंग प्रोसेस कि आगे था हमारा अलेक्टोड बारे बारे बताई चुका इसमें सेव्टी के लिए है घंडी स्क्रेण भी कह सकते एंनी में कहते हैं है तो वे सेफ्टी वी यह होगों सादू और हैं視 थे चसमेसे आँकोंक शरक्षा वां आखों की सुरच्छा के लिए हमें चसमें भी चाहिए होते हैं सेफटी गूगल केते हैं बलेक आते हैं और फेसिल्ड में सैड लगे होते हैं जिससे आखों में चमक ना लगे आर्क आई चमक से बसने के लिए हमें फेसिल्ड हैंड स्क्रीन और हेलमेट और चसमे का प्रयोग करना चाहिए है आगे था हमारा एप्रेंड एप्रेंड होता है लेदर का जिससे हम शरीर पेंदें जिससे हमारी वेल्डिंग के जो इस्पैटर उड़ते हैं हमारे उस पे नहीं आए हैं कि शरीर के नहीं पुड़ेंग आगे था हमारा कि गलफ्स वह भी लेदर की होते हैं आतों सरक चाहिए लिए गलफ्स का प्रेव करते हैं और एक चिपिंग एमर जो वेल्डिंग बीड पे वेल्डिंग बीड लगने के बाद एक परस्ति जम जाती है स्लेक साफ करने के का गली को शिपिंग एमर का प्रेयोग करते हैं या वाइर ब्रस जो खिपिंग एमर से तिस लेक उससे वाइब लग से साफ करते हैं आगे फिर कल हमें क्ल हो आगे लेक्चर में हम आपको बताएंगे इन के सिकैuckt services को को पोड़े और इनकी डेदलियसेंस 2 रोद ऑंगanut ठंब झाल करूं Concept और आगे पटिकल मMore करा सकते हैं पहला पटिकल जुमने आपको बताये था कि मैं सब्सक्राइब लगाना है कि म्युल्डन चैए बेल्डाइब ऊक्यू आगेर, विडिंग char करते हैं